160 सीसी का असली राजा कौन, Bajaj Pulsar N160 या फिर हीरो की Xtreme 160R 4V का मिड मॉडल? दोनों के क्या क्या अलग अलग फीचर्स हैं, किस बाइक में आपको ज़्यादा power, pickup, performance, safety, ride comfort आपको बेहतर मिलता है, कौन सी बाइक आपको लेनी चाहिए, कौन सी फैमिली के लिए है, कौन सी वैल्यू फॉर मनी है। कीमत की बात करें तो n160 की ऑन रोड कीमत है एक लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ रुपये, जबकि Xtreme 160 की ऑन रोड कीमत है एक लाख बासठ हज़ार छः सौ रुपये। दोनों में तिरपन सौ रुपये का अंतर है। n160 की हेडलाइट के वाइजर के ऊपर में नंबर प्लेट यहाँ पर आप लगा सकते हैं, बाकी हेलोजन इंडिकेटर मिलते हैं, कोई भी एलईडी वाला यहाँ पर ऑप्शन नहीं है। बाकी एक चीज़ अच्छी है कि रोबोटिक वाला लुक आपको मिल जाता है, जो कि थोड़ा सा ट्रांसफॉर्मर जैसा दिया गया। ऊपर में आई शेप के एलईडी डीआरएल और नीचे में वीआई फंक्शनल एलईडी प्रोजेक्टर का सेटअप मिलता है। अगर मैं कंपेयर करूं तो ये देखने में थोड़ी सी एम टी वन फाइव जैसी लगती है, तो लुक इसका काफ़ी प्यारा है। और एक बात और बता दूं कि इसकी हेडलाइट का जो थ्रो है वो आपको सबसे ज़्यादा बेहतर देखने को मिलेगा। बाकी ऊपर में ब्लैक कलर, साइड में रेड और सिल्वर कलर के स्टिकर हैं। जबकि Xtreme 160R 4V के हेडलाइट के ऊपर में देखेंगे तो यहाँ पर हीरो का थ्री डी में लोगो है और रोबोटिक वाला थोड़ा सा यहाँ भी लुक मिलता है, एलईडी वाले विंकर्स मिलते हैं, प्लस इसमें हैजार्ड का भी फीचर्स दिया गया है। ऊपर में छोटे छोटे LED DRL, split LED headlight का सेटअप मिलता है। तो रोशनी उतनी ज़्यादा आपको नहीं मिलेगी जितनी आपको n160 में मिलती है, लेकिन लुक्स के मामले में ये भी बाइक जो है वो n160 को कहीं ना कहीं पीछे छोड़ जाती है। n160 के फ्रंट में सैंतीस एम एम डायमीटर के काफ़ी मोटे मोटे टेलीस्कोपिक फॉर्क मिलते हैं। आगे वाला जो मडगार्ड है ये दो पीस में डिवाइड किया गया है, आगे वाला हिस्सा अलग है, पीछे वाला अलग है। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर डुअल चैनल एबीएस आपको मिलता है, 300 एम एम की बड़ी डिस्क मिलती है जिसमें आपको रिफ्लेक्टर क्रेमिका के कैलिपर मिल जाते हैं। 180 17 प्रोफाइल का ट्यूबलेस टायर मिलता है 17 इंच के एलॉय के साथ। जबकि 160R 4V के फ्रंट में भी सैंतीस एम एम के टेलीस्कोपिक फॉर्क मिलते हैं। इससे ऊपर वाले मॉडल में आपको गोल्डन कलर के यूएसडी फॉर्क मिलते हैं। सिंगल चैनल एबीएस मिलता है, दो सौ छिहत्तर एम एम की डिस्क मिलती है, इसमें डुअल चैनल एबीएस आपको नहीं मिलता है। 180 17 प्रोफाइल का ट्यूबलेस टायर है, फ्रंट में 17 इंच का एलॉय दिया गया है। n160 के पेट्रोल टैंक के काउल के ऊपर में पल्सर का थ्री डी में लोगो है जो कि क्रोम में दिया गया है और यहाँ पर आपको मैट ब्लैक कलर के ग्राफिक्स मिल जाते हैं। यहाँ भी आपको मैट ब्लैक कलर के ग्राफिक्स और नीचे में व्हाइट और रेड कलर के स्टिकर। और ये जो पोर्शन है ये प्लास्टिक है, नीचे भी प्लास्टिक दी गई, लेकिन जो पेट्रोल टैंक आप देख रहे हैं ये मेटल बॉडी का दिया गया है चौदह लीटर का। और यहाँ पर ई ट्वेंटी का स्टिकर है, जैसा कि ये ई ट्वेंटी फ्यूल को सपोर्ट करती है। और चौड़ी सी थोड़ी सी डिजाइन है इस बाइक के पेट्रोल टैंक की। और यहाँ पर यूएसबी मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट मिल जाता है, जिससे बाइक चलाते समय आप मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हैं। जबकि 160R 4V का जो पेट्रोल टैंक का आगे वाला हिस्सा है यहाँ भी ई ट्वेंटी का स्टिकर है, ये भी बाइक ई ट्वेंटी फ्यूल को सपोर्ट करती है। लेकिन देखने में इस बाइक के पेट्रोल टैंक की जो डिजाइन है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, काफ़ी स्टाइलिश है। यहाँ भी आपको मैट ब्लैक कलर, आगे में रेड कलर और यहाँ पर आपको 160R का बड़ा सा ग्राफिक्स आपको मिल जाता है। डुअल टोन कलर के स्टिकर है, ऊपर में एक्सट्रीम का थ्री डी में लोगो है, हीरो की ब्रांडिंग है।
आर का बड़ा सा स्टिकर है। और ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं रेड कलर वाला, ये सिंगल पीस दिया गया है पूरा का पूरा। और 12 लीटर का पेट्रोल टैंक है जो कि फुली प्लास्टिक है। n160 की जो हैंडल बार है वो आपको थोड़ी सी अपराइट मिलती है, थोड़ी सी ऊंची है, राइडर की तरफ है, झुकना आपको बहुत ज़्यादा नहीं पड़ता है बाइक को चलाते समय। इसमें इन्फिनिटी सेमी डिजिटल कंसोल आपको मिल जाता है जिसके बीच में आरपीएम मीटर एनालॉग में है। यहाँ पर आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर, स्पीडोमीटर मिल जाता है, घड़ी मिल जाती है, फ्यूल गेज मिल जाता है और इसमें आपको ओडोमीटर, ट्रिप मीटर और सर्विस ड्यू रिमाइंडर मिल जाता है, साइड स्टैंड की वार्निंग मिल जाती है। बाकी इसमें आपको रियल माइलेज इंडिकेटर मिल जाता है, डीटीई मिल जाता है, डिस्टेंस टू एम्प्टी आपको मिल जाता है। अगर मैं टॉप स्पीड की बात करूं तो 126 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास टॉप स्पीड मिल जाती है। 126 की टॉप स्पीड 45 से 50 के बीच में माइलेज देती है और रोड से चिपक कर चलती है क्योंकि एक सौ चौवन किलोग्राम की हैवी वेट बाइक है। और परफॉर्मेंस के बारे में ये बाइक 115 की टॉप स्पीड तक आसानी से जाती है, उसके बाद इसको थोड़ा सा संघर्ष करना पड़ता है क्योंकि इसमें थोड़ी सी जो पावर है वो 160R से कम है। यहाँ पर आपको पासिंग का बटन मिलता है तो हेडलाइट की रोशनी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। यहाँ पर अपर डिपर इंडिकेटर और हॉर्न, जो क्लच है वो भी काफ़ी ज़्यादा लाइट है। बार एंड आपको मेटल बॉडी के मिलते हैं। 160R 4V की जो हैंडल बार है ये भी थोड़ी सी अपराइट है जो कि एकदम सीधी है, बहुत ज़्यादा मुड़ी हुई नहीं है। इसमें फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है जो इस, जो कि इसका प्लस पॉइंट है। यहाँ पर ABS, turn indicator, headlight, gear neutral indicator, side stand, check engine, low fuel की वार्निंग की अलर्ट मिलती है। यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर, गियर पोजीशन इंडिकेटर मिल जाता है, आरपीएम मीटर मिल जाता है, घड़ी मिल जाती है, ओडोमीटर, ट्रिप मीटर, नीचे में फ्यूल गेज मिल जाता है। इसमें रियल माइलेज इंडिकेटर आपको नहीं मिलता है, लेकिन इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है जिसमें SMS alert, call alert, miss call alert और यहाँ पर आपको पासिंग, अपर डिपर इंडिकेटर और हॉर्न। इसकी जो टॉप स्पीड है वो भी आसानी से चली जाती है 126 से 128। यहाँ पर आपको इंजन के सेल्फ स्टार्ट का बटन है। सबसे पहले आप इसके साउंड को सुने। n160 के कंफर्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पर n160 का स्टिकर है। ये जो सीट काउल आप देख रहे हैं ये काफ़ी स्टाइलिश है। इसमें स्प्लिट सीट का ही ऑप्शन दिया गया जो कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, मीडियम सॉफ्ट सीट है जो कि फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है। 795 mm की सीट है। अगर इसमें सिंगल सीट होती तो काफ़ी अच्छा रहता। पीछे में स्प्लिट वाले ग्रैब हैंडल आपको मिल जाते हैं और स्प्लिट एलईडी ग्लाइडर पैटर्न वाली एलईडी वाली टेल लाइट मिलती है जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगती है कंपेयर टू 160R 4V Xtreme के मुकाबले। देखो कंफर्ट के मामले में Xtreme 160R थोड़ी सी आगे निकल जाती है। ये जो कावले हैं ये भी काफ़ी स्टाइलिश हैं, हीरो की ब्रांडिंग है। सिंगल सीट आपको मिल जाती है, स्प्लिट सीट का भी ऑप्शन दिया गया है तो आप इंटरचेंज भी कर सकते हैं। लंबी चौड़ी सीट है और काफ़ी मोटी सीट है, 790 mm की सीट हाइट है जो कि फैमिली के लिए भी कंफर्टेबल है। पीछे में स्प्लिट वाले external grab handle, single piece LED वाली tail light, LED winkers plus hazard का फीचर्स भी आपको मिलता है। पिछला जो मडगार्ड है वो भी काफ़ी चौड़ा है। n160 के रियर में बड़ा सा टायर हगर दिया गया है और यहाँ पर आपको 230 mm की डिस्क मिलती है। प्लस पॉइंट ये है कि यहाँ पर ABS आपको मिल जाता है और यहाँ पर 130 70 17 प्रोफाइल का ट्यूबलेस टायर मिलता है, रेडियल नहीं है लेकिन चौड़ा टायर है, 130 mm का चौड़ा है। पीछे में मड फ्लैप और यहाँ पर आपको नाइट्रॉक्स मोनोशॉक एडजस्टेबल सस्पेंशन मिलता है। नीचे में अंडर वैली स्पोर्टी लुक में एग्जॉस्ट दिया गया है जिससे काफ़ी अच्छी आवाज़ भी निकलती है। स्विंग आर्म आपको बॉक्स वाला मिलता है। 160R 4V के रियर में आपको जो टायर है वो 130 70 8 17 का रेडियल ट्यूबलेस टायर मिलता है, तो जो इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। लेकिन नेगेटिव ये है कि पीछे में 220 mm की नॉर्मल डिस्क मिलती है, एबीएस नहीं दिया है, 70 इंच का अलॉय है। यहाँ पर आपको seven step adjustable pre load monoshock suspension आपको मिल जाता है, लेकिन जो एग्जॉस्ट है वो आपको थोड़ा सा स्पोर्टी वाला लुक मिलता है जो कि एक्सटर्नल में दिया गया, जो कि देखने में भी काफ़ी अच्छा है। n160 के इंजन की तरफ चलते हैं तो इस बाइक की जो फुट पैक्स हैं वो थोड़े से पीछे की तरफ, थोड़े से ऊपर की तरफ दिए गए हैं। और यहाँ पर ब्रेक पैड है, एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाती है। DTSI वाला ट्विन स्पार्क वाला इंजन मिलता है, दो स्पार्क प्लग दिए गए हैं। ये है इसका क्रैश गार्ड और इसमें आपको छोटा सा एक ऑयल कूलर वाला रेडिएटर मिल जाता है जो कि Xtreme 160R से थोड़ा सा छोटा दिया गया है। ये है इसका इंजन गार्ड और इस बाइक में भी आपको किक स्टार्ट का लीवर नहीं मिलता है। इसमें 164 सीसी का air cooled four stroke two valve BS six F I engine दिया है जो 16 पीएस की पावर देता है, 14.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। इसकी जो पावर है वो 1 पीएस की कम मिलती है हीरो से। Xtreme 160R 4V के इंजन की तरफ चलते हैं तो इसमें भी आपको एक सौ पैंसठ एम एम की सेम ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाती है। बाइक के जो फुट पैक्स हैं ये भी आपको थोड़े से पीछे की तरफ देखने को मिलते हैं। प्लस पॉइंट ये है कि यहाँ पर टू बी नहीं फोर बी फोर वाल्व वाला नया पावरफुल इंजन मिलता है जो कि ज़्यादा पावरफुल है। और इसका जो ऊपर वाला जो ऑयल कूलर वाला जो रेडिएटर है वो आपको थोड़ा सा बड़ा मिलता है n160 से। इसमें भी आपको किक नहीं मिलती है। इसमें एक सौ तिरसठ सीसी का इंजन दिया है जो ये oil cooled four stroke four valve है जो 16.9 पीएस की मैक्स पावर देता है और 14.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा करता है। इस बाइक में 1 पीएस की पावर आपको ज़्यादा मिलती है, लेकिन जो टॉर्क है वो n160 के बराबर है। n160 का कर्व वेट है एक सौ चौवन के जी और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिल जाता है जाली के तौर पर और ओपन चेन सेट कवर मिलता है, मड फ्लैप आपको मिल जाता है, टायर हगर आपको मिल जाता है। बाकी यहाँ पर एडजस्टेबल फुट पैक्स आपको मिलते हैं और नीचे में बॉक्स वाला स्विंग आर्म दिया गया है और चेन एडजस्टर भी आपको मिल जाता है और टायर की प्रेशर को भी देख सकते हैं। इस बाइक में आपको टॉर्क ऑन डिमांड के साथ आपको five speed constant mesh gear box का सेटअप मिलता है। बाइक का जो गियर है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, तो गियर बॉक्स इसका काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, प्रॉपर एक बार में गियर डलता है, एक बार में गियर निकलता है। जबकि Xtreme 160R का वजन है 144 किलो जो कि 10 किलोग्राम हल्की है n160 से। यहाँ भी आपको एडजस्टेबल फुट पैक्स मिलते हैं और यहाँ भी आपको एक साड़ी गार्ड के तौर पर जाली मिलती है, ओपन चेन सेट कवर मिल जाता है, बॉक्स वाला स्विंग आर्म आपको मिलता है। इस बाइक में भी आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है। इसका भी जो गियर बॉक्स है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। साइड स्टैंड और मेन स्टैंड दोनों ही चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। तो अब बात करते हैं दोनों के फाइनल वर्डिक्ट की कि दोनों में से कौन सी बाइक आपको खरीदनी चाहिए। अगर आपको थोड़ी सी हेडलाइट में ज़्यादा रोशनी चाहिए, रोबोटिक वाला लुक चाहिए, स्पोर्टी लुक चाहिए, आपको बाइक में सेफ्टी ज़्यादा चाहिए, हाई परफॉर्मेंस अगर आप थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड में भगाते हैं तो फिर आप n160 में जा सकते हैं। लेकिन वहीं पर अगर आपको थोड़ी सी पावर ज़्यादा चाहिए, फोर वाल वाला इंजन चाहिए, यूएसडी फॉर्क भी चाहिए ऑप्शनल में, और आपको फैमिली में भी बाइक को चलाना है, तो फिर मेरे हिसाब से आप Xtreme 160R के मिड वाले मॉडल में या फिर आप टॉप वाले मॉडल में स्विच कर सकते हैं, क्योंकि ये भी बाइक सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी साबित हो जाती है फीचर्स के मामले में। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और Devmtr चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।